दोस्तों, मेरे YouTube channel Monika cutting and stitching पर आपका स्वागत है। मैं आज आपको सिक्स मंथ की बेबी गर्ल के लिए टोपी बनाना बताऊंगी, सल वाली। ये टोपी बहुत अच्छी लगती है बच्चे के ऊपर, तो इस तरीके से टोपी आप ज़रूर बनाइए। इस तरीके से मैंने कपड़े को ले लिया है। चौड़ाई मैंने सोलह इंच पे ली है और लंबाई के लिए मैंने साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाया है। निशान लगाने के बाद में हम कपड़े को कट कर लेंगे। इस तरीके से हमें कपड़े को कट कर लेना है। दोनों तरफ निशान लगाने के बाद में हम कपड़े को कट कर लेंगे। कपड़े को कट करने के बाद में सोलह इंच जिस तरीके से हम निशान लगाते हैं उसी तरफ से हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है। और कपड़े को फोल्ड करने के बाद में कॉर्नर की जगह निशान लगाकर गोलाई में कट कर लेना है हमें कपड़े को। और गोलाई पर कट करने के बाद में इस तरीके से एक एक इंच की दूरी पर हमें निशान लगाना है, एक इंच की दूरी पर। और निशान लगाने के बाद में पास में एक इंच पर और निशान लगाना है। इसी तरीके से निशान लगाने के बाद में हमें एक और फैब्रिक लेना है। मैंने तीन कपड़े को फोल्ड कर किया है। दोनों तरफ मैंने अस्तर लगाया है। ये सल वाली टोपी रहती है जो आगे पीछे दोनों तरफ दिखती है, तो इसमें मैंने दोनों तरफ एक ही तरह का कपड़ा लिया है। कपड़ा लेने के बाद में हमें चारों कॉर्नर पर सिलाई लगा देना है और दो इंच के बीच में गैप रखनी है, जिससे हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से ये दोनों तरफ एक जैसा कपड़ा आ गया है। फोल्ड करने के बाद में अब हमने जो निशान लगाया था एक एक इंच की दूरी पर, वहाँ पर हमें सिलाई लगा देना है। इस तरीके से हमें सिलाई लगाना है। सिलाई लगाने के बाद में हमें एक नाड़ी तैयार करनी है। इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके सिलाई लगाना है।
इस तरीके से हम नाड़ी तैयार करके पिन की हेल्प से हम नाड़ी डाल देंगे। और इस तरीके से हमें डोरी को डाल देना है और इस तरीके से पास पास में सल डालकर गले की तरफ हमें आधे आधे इंच पर सिलाई लगा देना है कपड़े को फोल्ड करने के बाद। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर टिक कीजिए और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और इस तरीके से बेबी गर्ल के लिए Cap ज़रूर बनाइए, ये बहुत अच्छी लगती है बनने के बाद में।